पूरे पूरे देश में लॉकडाउन है, झारखंड में इसका असर है, लेकिन यहाँ विधायक नवीन जायसवाल अपने आवास पर अनशन पर बैठ गए हैं। इनकी डिमांड है कि जो प्रवासी मजदूर हैं उन्हें वापस लाने का इंतजाम करे सरकार और उनके घर तक राहत के जो इंतजाम किए गए हैं राशि के रूप में उसे या तो बढ़ाया जाए या फिर वापस ले लिया जाए। क्या इन्हीं मांगों को लेकर के अनशन पर बैठ गए हैं?
देखिए, लास्ट कैबिनेट में झारखंड सरकार ने ये निर्णय लिया कि जो मजदूर बाहर, झारखंड के प्रवासी मजदूर बाहर फंसे हुए हैं, उनको दो हज़ार रुपया डीबीटी के माध्यम से सरकार देगी और विधायक निधि के 25 लाख रुपया उस पर विधायक अपने अनुशंसा से उनको बुला सकते हैं। मेरा प्रश्न ये है कि जब मुख्यमंत्री जी खुद कहते हैं कि लगभग सात लाख से ज़्यादा मजदूर झारखंड के बाहर फंसे हुए हैं और अगर इक्यासी विधायक को कैलकुलेट करें तो प्रति विधायक साढ़े बारह सौ लोगों को ही हम लोग लाभ दे सकते हैं और इक्यासी विधायक का अगर जोड़ लें तो एक लाख एक हज़ार दो सौ पचास लोग को ही हम लोग मदद पहुंचा सकते हैं। पॉइंट नंबर वन, अगर पूरा 25 लाख हम बाहर के लिए भी दे दें तब भी अपर्याप्त राशि है। और उसके बाद कैबिनेट ने ये कहा कि जो गरीब हैं उनको एक हज़ार रुपया आप इसी राशि से सहयोग कर सकते हैं। तो ये राजनीति का शिकार झारखंड के गरीब और झारखंड के मजदूर जो बाहर फंसे हुए हैं उनको हंसी का पात्र मुझे लगता है। तो आज लाचार होके मैं उपवास पर बैठा हूं और सरकार से यही कहूंगा कि आप विधायक निधि को भी रख लें, लेकिन हटिया क्षेत्र के साथ साथ पूरे झारखंड के जो गरीब हैं उनको एक एक हज़ार रुपया दें और जो बाहर फंसे हुए मजदूर हैं उनको दो दो हज़ार दें। आज हम लोग सभी मिल के कोरोना की महामारी से लड़ रहे हैं और इसमें ओछी राजनीति अच्छी नहीं लगती है। मैं यही कहूँगा कि अभी सरकार गंभीर के गंभीरता लाए और जो कह रही है उसको ज़मीन पर उतारने का काम करें। कल ही आप के चैनल में मैं देखा कि झारखंड सरकार ने सुविधा ऐप लॉन्च किया। आप लॉन्च जो ऐप हुआ आप खोल के देखें, वो साइट ही डाउनलोड ही नहीं हो रहा है। तो आज कहीं ना कहीं वैसे जो लोग मजदूर हैं हम लोग को फ़ोन कर रहे हैं। आज अभी मेरे घर पे आवास पे गरीब पहुंच रहे हैं कि भैया अपने विधायक निधि से एक हज़ार रुपया उपलब्ध करा दीजिए। वहाँ से बाहर से मजदूर फ़ोन कर रहे हैं कि दो हज़ार रुपया मेरे अकाउंट में ट्रांसफ़र करा दीजिए। तो दिग्भ्रमित लोग हो गए हैं और असमंजस की स्थिति में सारे विधायक भी हैं। मैं यही कहूँगा कि मुख्यमंत्री जी आप सारे विधायकों का विधायक निधि ले लें, लेकिन झारखंड में रहने वाले जो गरीब हैं उनको हज़ार रुपया आपने जो कहा है मदद करें, दो हज़ार रुपया जो बाहर फंसे हैं उनको भेजें, लेकिन ऐसी योजना बनाएं जिससे जनता दिग्भ्रमित ना हो, जनता के सामने विधायक का जो गरिमा है वो भी बचा रहे।
यानी सेलेक्टिव ना हो, सारे प्रवासी मजदूरों को इसका लाभ मिल सके, उनके परिवारों को लाभ मिल सके। विधायक जी यहाँ बैठे हैं, नवीन जायसवाल जी। BJP के तमाम विधायक अपने अपने घरों में इन्हीं मांगों को लेकर अनशन कर रहे हैं, धरने पर बैठे हैं। सहयोगी प्रदीप के साथ सुरेंद्र सोरेन, कशिश के लिए।